बॉलीवुड के जाने माने सिंगर अभिजीत दा हमारे साथ हैं। अभिजीत जी, बीजेपी दफ्तर में आज आपका आना हुआ, ये किस तरह का जुड़ाव समझा जाए?
जी, मैं अपने दोस्तों को मिलने आया हूँ। दफ्तर क्या, मैं उनके घर भी जाता हूँ, तो ये तो ठीक था कि मैं बगल में ठहरा हूँ होटल में। सो जब पर्व मनाया जा रहा है दो साल का, तो मैंने भी कहा मैं भी थोड़े लड्डू खा के आ जाऊँ। सो बेसिकली लड्डू खाने आया हूँ, खुशियाँ हैं, पर्व मना रहे हैं हम दो साल का।
बॉलीवुड में बहुत कम लोग ऐसे हैं जो खुलकर या बहुत मजबूती से राष्ट्रवाद और तमाम मुद्दों पर बेबाकी से राय रखते हैं, उनमें से एक आप भी हैं। क्या माना जाए कि आने वाले दिनों में कोई और गहरा जुड़ाव या खुलकर बीजेपी के साथ आने की कोई योजना?
देखिए, मैं हिंदुत्व के साथ जुड़ा हूँ और कठोर तरीके से जुड़ा हूँ। मैं किसी धर्म की अवहेलना नहीं करता हूँ, ना मैं किसी धर्म के खिलाफ बोलता हूँ, लेकिन हमारे धर्म को लेके उसको, उसका मजाक उड़ाया जाए, चाहे फिल्मों में या हमारे धर्म के खिलाफ धर्म पे आक्रमण होता है, तब हमें बर्दाश्त नहीं होता। और ये ज़्यादातर चीज़ें हमारी बॉलीवुड फिल्मों में होती हैं। वो कभी किसी इस्लामिक या क्रिश्चियन कम्युनिटी या सिख कम्युनिटी को लेके कभी मजाक नहीं उड़ाते। और यहाँ पे आप शंकर जी को दौड़ा देते हो, ये कर देते हो पीछे पीछे, तो मैं तो बोल रहा हूँ कि ये बंदा कभी मेरे आंखों के सामने आ जाए तो ऐसा दौड़ाऊंगा कि बजरंग बली याद आ जाएगा। तब वो बजरंग बली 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 चिल्लाएंगे, हनुमान चालीसा इनको मैं याद करवा दूंगा। बहुत ख़राब लगता है यार, बहुत ख़राब लगता है। ऐसा लगता है मेरी माता को किसी ने कुछ बोला है, मेरे पेरेंट्स, मेरे हिंदुस्तान को कोई कुछ बोल रहा है, बहुत गंदा लगता है। सो बॉलीवुड में बोलने वाले लोग मेरे ख्याल से गिने चुने ही हैं, बहुत कम। आप जो बोला वैसा नहीं है, कोई नहीं बोलता है। और उसकी भुगत रहा हूँ मैं, उसका खामियाना भर रहा हूँ। लेकिन who cares, भगवान ने मुझे सब कुछ दिया है, भर भर के लाखों में इनकम टैक्स देता हूँ, क्योंकि इतना मेरे में सक्षम, सक्षम हूँ इतना करने का। तो इसलिए मैं सबको ठोक के रखता हूँ कि मत करो, ये मत सोचो कि मैं सब जो मैं हूँ मैं हूँ। वो जो भी नसीरुद्दीन शाह साहब ने अचानक पता नहीं किस समय बोलते हैं, कितने बजे बोलते हैं, या उस समय शौच क्रिया से निवृत्त हुए कि नहीं, कॉन्स्टिपेटेड हो जाते तो लोगों को भूल जाते कि ब्रेन सर पे होता है, कहीं से भी कुछ लिख देते हैं तो दुख लगता है। तो उनका सीट भी रिज़र्व है, वो जहाज़ बहुत जल्दी छूट रहा है कराची के लिए। उस जगह उनको आमिर खान के साथ ही जगह सीट कंफर्म करवा रहे हैं कि उनको मिलेगा।
अभिजीत अचानक नसीरुद्दीन शाह जैसे बड़े एक्टर का ये कहना कि जो बदलाव हो रहा है सिलेबस में, बुक्स में, वो गलत है और एक बार जब बॉलीवुड से आवाज़ उठी थी असहिष्णुता की, इंटॉलरेंस की, वो ख़त्म हो गई बहस। इस बयान के पीछे आप क्या मकसद देखते हैं उनका? आखिर ज़रूरत क्यों पड़ी उन्हें इस तरह के बयान देने की?
देखिए, नसीरुद्दीन शाह साहब किसी भी कमर्शियल नसीरुद्दीन शाह साहब का आप कभी भी देखेंगे फ़िल्में कोई कमर्शियल फ़िल्मों में ज़्यादा नहीं आते। तो जब कमर्शियल टर्म्स ही बिल्कुल वीक है जहाँ पे जहाँ पे source of income is very less, revenue is very less, तो आदमी कहीं ना कहीं से फंड इकट्ठा करने की कोशिश करता है। तो हो सकता है कोई फंड उन्होंने फिर से मिल रहा हो, कोई एक ऐसा एनजीओ बच गया है जिस एनजीओ की तरफ से नसीरुद्दीन शाह साहब बोल रहे हैं, तो उस एनजीओ को बंद कीजिए तो इनकी आवाज़ बंद हो जाएगी।
आपको लगता है कि इस तरह के बयानों से या गैर ज़रूरी विवाद खड़े होते हैं और दूसरे लोगों को भी मौका मिल जाता है कि इस विवाद में कूद पड़ें और बेवजह एक माहौल बनाने की कोशिश करते हैं जो लोग?
नहीं, बहुत अच्छी बात है, ऐसे लोग कूद के सामने आ रहे हैं तो देश को मालूम पड़ रहा है ये लोग कौन लोग हैं। तो मैं नसीरुद्दीन शाह साहब को बहुत ख़तरनाक बधाई देता हूँ कि आप पूरे झुंड को लेके फिर से, फिर एक झुंड आप ही शायद बचे थे, ये पूरे झुंड के साथ आप लोग आ जाइए, फिर दवाई छिड़कना तो हमारा काम है, हम छिड़क देंगे। हम हम भी काफ़ी हैं, अकेले दो लोग तीन लोग काफ़ी हैं, ये पूरा झुंड का झुंड आ जाए हम देख लेंगे, संभाल लेंगे।
इंडिया गेट पर होने वाले कार्यक्रम में अमिताभ बच्चन जी का शामिल होना और कांग्रेस ने इतने सवाल खड़े किए उन पर, जबकि बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ का जो सेगमेंट है कार्यक्रम में उसमें उनको शामिल होना था। तो ऐसे में क्या मानते हैं कि कांग्रेस जिस तरह के सवाल उठा रही है, एक कलाकार और वो भी एक ऐसी मुहिम का हिस्सा है जो वाकई अच्छी मुहिम कही जाएगी लड़कियों के लिए और जिसकी चौतरफा तारीफ भी हुई है।
देखिए, इसके पहले तो आज तक किसी मतलब पिछले दस साल से हमने पीएम का शक्ल भी नहीं देखा था, पिछले जो दो साल पहले कि थोड़ा सा फेस दिखता था तो आवाज़ भी नहीं आती, तो मैं कितना वॉल्यूम बढ़ा बढ़ा के वॉल्यूम बढ़ाता था कि शायद हमारे पूर्व प्रधानमंत्री कुछ बोल रहे हैं, लेकिन वॉल्यूम बढ़ा बढ़ा के मैं थक गया। टीवी का मैंने <laughs> रिपेयर करवाया तो भी हमारे पूर्व प्रधानमंत्री कभी कुछ बोले नहीं। सो अब लगता है कि ये एक अच्छा मुद्दा है जिसमें वो भी बात करेंगे, तो मुझे लगता है कि उनको भी शामिल होना चाहिए इतने अच्छे गवर्नेंस में। दो साल का जो पर्व मनाया जा रहा है, ये तो आप भी इंडियन सिटीजन हैं तो आप भी मनाइए। बाकी सबने तो आपने मना लिया, इतने कांड कर लिए, इतने सब आ, जो साजिश जिसको बोल दिया, जब देश विरोधी लोगों को जब देश से बाहर किया, जिनके ऊपर केस किया, या आपने षड्यंत्र रच के अच्छी अच्छी चीज़ों को आपने उसको साजिश बताया, तो this is the high time you should also join us and celebrate.
Sir, जब बड़े बड़ी सेलिब्रिटीज़ और मुहिम से जुड़ती हैं, दूर तक संदेश जाता है, वो सक्सेस होती हैं, और ऐसे में अमिताभ बच्चन साहब अगर शामिल हो रहे हैं प्रोग्राम में तो कांग्रेस को आपत्ति क्यों है?
वही तो मैंने कहा कि अब लोगों को आवाज़ सुनने को मिल रही है, एक बोलते हैं ना गर्जन, बहुत दिनों से आवाज़ नहीं सुनने को मिल रही थी। भले ही हमारे वो प्राइम मिनिस्टर हों या हमारे डिफेंस मिनिस्टर हों या हमारे पार्टी के, देश की पार्टी जो नेशनल पार्टी है, देश की आज सबसे बड़ी पार्टी है, उस, उसके स्पोक्स पर्सन बोलें या सब लोग बोलते हैं, बोलने की आज़ादी है, तो उसमें अगर एक गर्जित आवाज़, आज मैं तुम्हारे सामने खड़ा हूँ, तो सब लोग पीछे हट रहे, क्यों खड़े हो भैया, <laughs> यही हालत है उनका। सो आप समझ सकते हैं साइकोलॉजी ऐसी है कि उनको अभी डर लग रहा है।
दादा, एक आखिरी सवाल, दो साल का जश्न मना रही बीजेपी, केंद्र सरकार विकास पर्व नाम दिया है, कैसे देखते हैं इस पूरे दो साल के सफ़र को आप, और इतने बड़े सिंगर हैं आप, गुनगुनाने के अंदाज में किस तरह की से बधाई देना चाहेंगे?
मैं, मैंने आपने देखा सोशल मीडिया पे मैंने लिखा था, काफ़ी हिट हुआ था कि अच्छे दिन तो दो साल पहले ही आ गए थे, तो अब दो साल बाद आप लोग क्यों वो देख रहे हो, दो साल पहले ही अच्छे दिन आ गए थे, कोई घोटाला नहीं, और जितने घोटाले हुए उनको भी जांच चल रही है, उनसे जो पैसा आएगा या भरेंगे तो वही पैसा वापसी आ रहा है। तो ये सब चीज़ें बहुत।
बहुत बहुत शुक्रिया आपका। अभिजीत जी का कहना है कि जब बीजेपी की जीत हुई थी लोकसभा चुनाव में, तभी लोगों के अच्छे दिन आ गए थे। दो साल में सरकार ने तब से बहुत अच्छा काम किया है, और कांग्रेस जिस तरह सवाल उठाया कांग्रेस ने सरकार के कामकाज पर, अमिताभ बच्चन पर, अभिजीत अभिजीत दा का कहना है कि कांग्रेस ने बेवजह सवाल उठाए हैं और नसीरुद्दीन शाह को भी इस वक्त इस तरह के बयान से बचना चाहिए, जबकि देश में एक अच्छा माहौल बन रहा है तो ऐसे बयानों से उन्हें बचना चाहिए। कैमरामैन मनमीत के साथ Raghvendra Dwivedi, news world India, Delhi.